नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आपका हमारे इस चानल पर्पल पैनन में जहां हम आपको बिजस वर्ड स्जुडी बातू की जानकारी देते हैं दोस्तों आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे इंडिया के फेमस ऑंट्रियोर सीएओ और को फाउंडर लेंस कार्ड प्यूश बंसल की जो अभी के समय काफी चाय हुए है और जब से वे शाफ्टेंग इंडिया का हिस्सा बने हैं तब से हर इंडियन यूथ हुने फॉलो क कर रहा है कैसे अन्होंने अपने विजस को जिरू से शुरू करकि आज 11000 को कंपनी बना डाली इस टॉपिक में हमें प्यूश बंसल की लाइक जोड़ी वो सारी बाते आप क्या शेयर करेंगी कि कैसे उन्हें शुरुवात की और कैसे वो आज यहां तक पहुंच पाए जिस अभी के समय में उनकी अमणी खटी सान वर्ष हो चुकी है विजस बंसल अभी के समय शान्शोंदाक है और उनकी पत्नी का नाम निमिशा बंसल्य बच्पंस लई पढ़ाएं में काफी स्वार थे और उनका सपना आई-टी में जाने का था लेकिन उनका आई-ई-टी में सेल पढ़ाई के दवरान वें वेटर की जॉब किया करते थे जिस से उनका फषर्म भी निकल जाये अपनी पढ़ाई के द की दोरान उन्हें लगता था कि उन्म कश्चन नया करता है जिसके बारे में वह वे Object सोस्टे रहते थे जिस प्यूज बंसल अपनी पढ़ाई के साथ साथ जब भी टाइम मिले तो प्रोग्रामिंग के बारे में पढ़ लिया करते थे जिससे उन्हें काफी रुची बढ़ने लगी फिर उन्हें ठान लिया कि ऊपोगर बनेंगे और उन्होंने अपना एक मिशिन मना लिया कि उन्हें अब Microsoft में जॉब करनी है लेकिन जब उने पता चला कि Microsoft उनकी कॉलेज में प्लेसमेंट ले नहीं आती है तो फिर भी उन्होंने हार नहीं माने और महरत करते हैं जब वे पहली पार Microsoft में इंट्रव्यू देने गए तो रिजेक्ट हो गए लेकिन उन्होंने फिर से कोशिश की और दूसरी बार में सेलेक्ट हो गए प्यूश बंसल ने करीब एक साल तक Microsoft में काम किया उसी गवरान में बिल गेट से मिलने का मौका मिला और वो दिन उनके लिए काफी प्राउड मोमेंट वाला था वे बताते हैं कि उस एक साल में उन्हें जॉब करते हुए कई जिनी सीखने को बिली कैसे प्रोड़क्ट पर काम किया जाता है और कैसे क्लाइन की प्रॉब्लम की जाती है अपनी जॉब की दौरान प्यूस को लगा कि आके मैं कब तक सॉफ्वेर अब्रेट करता रहूँगा मुझे खुद का कुछ करना चाहिए और यह निर्णे और उन्होंने बहुती कम समय में लिया और वे इंडिया वापस लॉट आ है जिसकी वाद उनके फामिली वाले करना दी कि आखिन क्या करना है फिर काफी ब्रेंस्टॉमिंग के बाद उन्हें आइडिया आया कि क्यों न चश्वों का विजुस किया जाए और वह भी इंग्दम अलग तरीके से जिसके लोगों ने काफी रिसर्च किया तब उन्होंने जाना कि पूरी दुनिया में 40% लो को पता है आपको की समस्य आपकी कारी की क्वालिटी उखराब करता है जिससे आपकी प्रोड़क्टिविटी पर भी असर पड़ता है तब जाकर प्यूश ने बागी दो पार्टर के साथ मिलकर 2011 में लेंस कार्ड.com की शिरुआत की और वे अपनी इंवेस्टर भी जोड़त चुकी थी और आज किसमें लेंस कार्ट की वालुएशन 11,000 करोड हो चुकी है अभी किसमें प्यूश बंसल की कुल नेट वर्थ 600-700 करोड तक है जहां लोगडाउन की समय पूरी दुनिया बंद थी और पूरा बिसन्स बंद था वहां लेंस कार्ट को अपने नए ग्रहां जोड़ने का और मौका मिला जिसकी विरस से आज प्यूश बंसल एक सफल ऑंट्रपेनॉर है जो आज की यूद तिले एक इंस्पिरेशन है दोस्तों प्यूश बंसल जिस तरह से आज की समय शाफ टैंग इंडियांग शो के माध्यम से नए ऑंट्रपेनॉर से जुरे हैं उ आज के लिए तना ही हमें उमीद है कि आपको वीडियो पसंदाई होगी इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारे चानल परपल पैरेंट को सबस्ट्राइब करना ना भूले धन्यवाद